श्री राम चरणानुरागी ACHARYA RAJ MISHRA जी से धर्म, संस्कृति और एस्ट्रोलॉजी से संबंधित जानकारी के लिए हमारे YouTube channel मानस ज्योतिष ज्ञान को अभी सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को क्लिक करें।
जय श्री राम। बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel मानस ज्योतिष ज्ञान में। मैं हूं आपके साथ ACHARYA RAJ MISHRA और लेकर के हाजिर हूं आपके लिए 2021 का राशिफल राशि मेष के लिए। इसलिए पहले जो राशिफल करने का मेरा कारण है वो ये है कि आप लोग अपने 2021 को बेहतर तरीके से तैयार कर सकें। 2020 को कोविड ने इस प्रकार का बना दिया कि शायद स्टार्टिंग से ही परिस्थितियां बहुत ज़्यादा खराब रही सभी के लिए। तो हम 2021 में प्रवेश करें उससे पहले हमें अपनी प्लानिंग करनी होगी कि 2021 हमारा किस प्रकार का निकलने वाला है। तो उसके लिए हम पहले से पूरी तरह प्रिपेयर हो रहे होके रखें, पूरी तरह से चीज़ों को प्लान करके आगे बढ़ें तो निश्चित रूप से हमें सफलता की प्राप्ति होगी। इस वीडियो में मैं उदाहरण के साथ बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें बताने वाला हूं। बहुत अलग-अलग प्रकार के उदाहरण के साथ आपको अलग-अलग चीज़ें 2021 के लिए बताने वाला हूं। आपसे निवेदन है कि पूरी वीडियो को, हर एक वीडियो के बीच में अगर कोई समस्या है वीडियो के बीच-बीच में, तो मैं आपको छोटे-छोटे उपाय जरूर बताना, बताता जाऊंगा। तो आप पूरी वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा ताकि कोई भी उपाय आप मिस ना करें, कोई भी चीज आपसे जो है वो मिस ना हो। तो इसका आपने बहुत ध्यान रखना है। कोई चीजें नहीं समझ आती है तो संस्थान का नंबर आपके सामने है ही, आप कॉल करके पूरी तरह से अपना जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर वगैरह है तो मैसेज करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और हर प्रकार की सहायता के लिए हम सदैव आपके साथ रहते हैं। हमारी वेबसाइट भी है मानस ज्योतिष डॉट कॉम करके, आप उस पर जाकर के भी अलग-अलग प्रकार की जानकारियों को प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए हम पहले थोड़े से ग्रह गोचर पर बात करें, उसके बाद हम उनके फल पर बात करेंगे। ग्रह गोचर किस प्रकार का रहने वाला है आपके लिए 2021 में। शनि आपके दशम भाव में गोचर करेंगे, यानी मकर राशि के अंतर्गत पूरे वर्ष यहीं गोचर रहने वाला है। बृहस्पति 2020 में ही परिवर्तित हो जाएंगे, तो करीब करीब अंतिम तक नवंबर तक आपकी गोचर करने वाले हैं दशम भाव में, बृहस्पति भी साथ में। राहु आपको पता है परिवर्तित हो चुके हैं, तो राहु आपकी गोचर करेंगे सेकंड हाउस के अंतर्गत आकर के, और केतु का जो गोचर रहेगा वो अष्टम भाव में आपके रहने वाला है पूरे वर्ष। उसके साथ अगर हम बात करें तो मंगल का गोचर करीब आपकी स्वयं की राशि में रहने वाला है मेष में ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फेब तक, यानी 21 फरवरी तक। 21 फरवरी के बाद दूसरे भाव में चला जाएगा। उसके बाद 13 अप्रैल तक वो दूसरे भाव में रहेगा। 13 अप्रैल को तीसरे भाव के अंतर्गत आपके राशि स्वामी पहुंच जाएंगे। 13 अप्रैल से लेकर के <clears throat> 1 जून तक तीसरे भाव में रहेंगे। 1 जून के बाद चतुर्थ भाव के अंदर जाकर के नीचस्थ हो जाएंगे। 1 जून के बाद फिर वो आपके रहने वाले हैं जुलाई तक, 15 जुलाई तक आपके चौथे भाव में रहेंगे। 15 जुलाई को पहुंच जाएंगे पांचवें भाव के अंतर्गत। उसके बाद 5 सितंबर तक वो पांचवें भाव में रहेंगे। 5 सितंबर को कन्या राशि यानी आपके छठे भाव में पहुंचेंगे। 21 अक्टूबर को <clears throat> अगर देखा जाए तो वो आपके पहुंचने वाले हैं फिर सातवें भाव में, और उसके साथ 4 दिसंबर को ये पहुंचेंगे आपके अष्टम भाव के अंतर्गत, फिर अष्टम भाव में ही रहेंगे। यानी इस वर्ष आपकी राशि से लेकर के और आठवें भाव तक आपके राशि स्वामी का जो गोचर है वो आपके साथ रहने वाला है। क्या फल होगा आपके लिए, आप लोग जानते हैं कि मंगल का जो गोचर होता है वो करीब सवा महीने का मंगल का गोचर होता है, 45 दिन से ऊपर करीब डेढ़ महीने या 48 दिन, कभी कभी 49 दिन, इस प्रकार का गोचर जो है वो मंगल का रहता है। 18 माह एक राशि पर राहु का गोचर रहता है, साथ ही केतु का भी इतना ही समय रहता है। 12 महीने बृहस्पति का गोचर होता है, शनि 30 महीने यानी 2.5 वर्ष एक राशि पर गोचर करते हैं। अब क्या फल किस प्रकार का, और उसके साथ शुक्र को, शुक्र का, बुध का, सूर्य का जो गोचर है वो एक एक महीने का, चंद्रमा का सवा दो दिन का गोचर होता है। क्या फल आपके लिए इस बार रहने वाला है? एक तो आपकी जो राशि स्वामी है वो आपकी ही राशि में रहेंगे 21 फरवरी तक। इस समय पर आपका शरीर स्वस्थ रहेगा, मान सम्मान खूब प्राप्त होगा और पराक्रम लेवल आपका बढ़ेगा। जीवन में आगे बढ़ने के लिए जो भी प्रयास करेंगे उसमें आपको बहुत अच्छी सफलता प्राप्त होगी। इस समय पर क्रोध इत्यादि बहुत ज्यादा होगा तो क्रोध में सावधानी रखनी होगी। क्रोध के कारण आपके बहुत सारे कार्य जो बिगड़ने का संयोग है वो आपके बन सकते हैं। मैं पहले साधारण राशिफल बता रहा हूं, उसके बाद मैं विस्तार से चर्चा करूंगा अलग अलग ग्रहों पर। पहले मैं आपके मंगल के साधारण प्रभाव को बता रहा हूं। उसके बाद जैसे ही 21 फरवरी को मंगल दूसरे भाव के अंतर्गत पहुंचेंगे, दूसरे भाव में राहु के साथ जाकर के पहुंच जाएंगे। यहां पर रहने वाले हैं 21 फरवरी से लेकर के 13 अप्रैल तक। इस मध्य में आपके शब्द में बड़ी कठोरता आ जाएगी, बहुत लड़ाई झगड़े होने का संयोग बनेगा और आपका लगाव परिवार के प्रति बहुत ज्यादा होगा। इस टाइम पर परिवार से आपका प्रेम बहुत ज्यादा बढ़ेगा, लेकिन फिर भी परिवार में लड़ाई झगड़ा इत्यादि जो होने का संयोग है वो बहुत ज्यादा रहेगा। इस समय पर किसी को धन इत्यादि नहीं दीजिएगा, नहीं तो दिया हुआ धन वापस नहीं प्राप्त होगा। उसके साथ साथ इस समय पर किसी चीज में बहुत अधिक पैसा इन्वेस्ट नहीं कीजिएगा। अगर किसी चीज में बहुत अधिक पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो उसमें आपको नुकसान का सामना निश्चित रूप से करना पड़ेगा। उसके साथ क्या ध्यान रखना है, शेयर मार्केट में पैसा लगा सकते हैं। शेयर मार्केट में पैसा लगाएंगे तो यहां पर आपको अत्यधिक पैसा प्राप्त होगा, क्योंकि मंगल शुक्र के घर में पहुंच जाएंगे और उसके साथ राहु वहां पर बैठे होंगे। ये दोनों ही प्लैनेट शेयर मार्केट से संबंधित कार्य को देखते हैं। तो शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं, लॉटरी सट्टा इत्यादि में पैसा लगाते हैं तो निश्चित रूप से आपके लिए लाभप्रद होगा। दारू का यदि व्यवसाय है, लिकर का यदि बिजनेस है तो वो आपके लिए फायदेमंद होने वाला है। उसके बाद आपका मंगल पहुंच जाएंगे 13 अप्रैल को तीसरे भाव के अंतर्गत। यहां पर जो इनका फल होने वाला है वो आपके लिए बहुत बेहतरीन होने वाला है। आपका पराक्रम लेवल बढ़ा रहेगा। स्वस्थ, यदि शरीर अस्वस्थ रहता है, तबीयत वगैरह बहुत खराब रहती है, तो यहाँ पर आपकी तबीयत वगैरह अच्छी हो जाएगी। भाई बहनों से आपका मेल मिलाप होगा। बट ओवर कॉन्फिडेंस, जो बच्चे हैं खासकर उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि अत्यधिक आत्मविश्वास के चक्कर में आपके बहुत सारे कार्य बिगड़ सकते हैं, तो यहाँ पर हमें ध्यान देने की आवश्यकता होगी। उसके साथ तेरह अप्रैल के बाद लेकर के जून में एक तारीख तक विशेष ध्यान रखना है, मंगल आपके नीचस्थ होंगे, तो इस समय पर कोई जोखिम भरा आपको कार्य नहीं करना है, भाग दौड़ बहुत अधिक होगा। माता के स्वास्थ्य में निश्चित रूप से प्रॉब्लम होगी इस टाइम पर। भूमि वाहन इत्यादि खरीदते वक्त आपको विशेष सावधानी रखनी है। इस टाइम पर भूमि वाहन इत्यादि का संयोग निश्चित रूप से बनेगा, लेकिन सावधानी के साथ करेंगे, धोखा मिलने का भी साथ में योग निश्चित रूप से होता है। उसके साथ पंचम भाव में बृहस्पति के पहुंचने पर, जब आप जानते हैं मैंने समय बताया है 15 जुलाई तक पंचम भाव के अंतर्गत होंगे। यहां पर प्रेम संबंध के लिए बहुत महत्वपूर्ण समय होगा। प्रेम संबंध बनेंगे, नए मित्रों से मुलाकात होगी, जिनके पास संतान नहीं है संतान प्राप्ति के लिए प्रयास करेंगे, निश्चित रूप से सफलता प्राप्त होगी। बहुत सारे सहारा जो लेते हैं आईवीएफ वगैरह का, उसके सहारे भी संतान की प्राप्ति के संयोग बनेंगे। मित्रों से संबंध बहुत अच्छा होगा, लेकिन जिनकी पुरानी मित्रता चल रही है उनसे लड़ाई झगड़ा भी होगा, तो इसलिए अपने आप को कूल रख करके काम करना है ताकि परिस्थिति बेहतर हो। अब उसके बाद बृहस्पति जब मंगल आपके छठे भाव में पहुंच जाएंगे, 5 सितंबर तक छठे भाव में रहने वाले हैं, यहां पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। यदि कोई कोर्ट कचहरी संबंधित काम चल रहा होगा तो उसमें निश्चित रूप से इस समय पर सफलता प्राप्त होगी, बट अनावश्यक लड़ाई झगड़ा होने का योग है, तो आप यहां पर थोड़ा सावधानी रखेंगे। बाहर का खाना इत्यादि नहीं खाएंगे, नशीली पदार्थों का सेवन नहीं करेंगे, नहीं तो लीवर इत्यादि में प्रॉब्लम हो सकती है, तो यहाँ पर थोड़ी सावधानी रखने की आवश्यकता जरूर होगी। बृहस्पति 21 अक्टूबर तक, उसके बाद 21 अक्टूबर तक 5 सितंबर से 5 सितंबर के बाद 21 अक्टूबर को पहुंच जाएंगे तुला राशि, जो कि आपके सेवंथ हाउस में होगी। अपना यदि वैवाहिक जीवन में है तो पति पत्नी आपसी संबंधों पर ध्यान देंगे। यहाँ रिश्ता तोड़ने और बिखेरने का काम मंगल निश्चित रूप से कर सकता है, तो आपसी चीज़ों में मिठास रखेंगे, एक दूसरे से प्रेम से बात करेंगे। लड़ाई झगड़ा होता है तो आपस में सॉल्व करने का प्रयास करें, उसको दूर तक पहुंचाने का प्रयास बिल्कुल नहीं करेंगे। यह आपको खास ध्यान यहाँ पर जरूर रखना है। जिनकी शादी नई नई तय हुई है वो आपसी चीज़ों काफ़ी क्लियर करके रखें, क्योंकि नई नई शादी के टूटने का संयोग ज़्यादा होता है, या रिश्ता तय हुआ है तो बातचीत में आपसी सामंजस्य खराब होने से रिश्ता टूटने का संयोग होगा, यहाँ पर सावधानी रखेंगे। उसके बाद मंगल पहुंच जाएंगे 4 दिसंबर के बाद अष्टम भाव के अंतर्गत। यहाँ पर स्वास्थ्य ढीला रहेगा, जो 4 दिसंबर के बाद जो पूरा ये वर्ष है स्वास्थ्य आपका ढीला रहेगा, मानसिक अशांति बहुत ज़्यादा होगी, नई नई प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, और उसके साथ जो विशेष दिक्कत है ब्लैक मैजिक वगैरह आपके ऊपर लोग कर सकते हैं, तो किसी का दिया हुआ कोई चीज़ खाएं नहीं, किसी तांत्रिक स्थान वगैरह पर जाने से अपने आप को बचाएं, ये चीज़ें आपने विशेष ध्यान रखनी है। अब क्योंकि 2021 में दो तीन प्लैनेट का बड़ा प्रभाव रहने वाला है, राहु क्योंकि आपके सेकंड हाउस में रहेंगे, शनि टेंथ हाउस के अंतर्गत गोचर करेंगे और बृहस्पति भी टेंथ हाउस के अंतर्गत गोचर करेंगे। अब हम इनके पूरे गोचर का प्रभाव हमारे, इनका बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है जीवन पर, इस चीज को ध्यान रखना चाहिए। अब इनका प्रभाव आपके लाइफ पर किस प्रकार पड़ने वाला है, मैं जानता हूं कि 2019 ने, 2020 ने, क्षमा चाहूंगा, बहुत लोगों की नौकरियों को खा लिया है, बहुत लोगों के व्यापार करीब करीब खत्म हो गए हैं, सफलताएं नहीं प्राप्त हुई है। 2020 अगर देखा जाए तो चाहे वो मेंटली देखा जाए, चाहे फिजिकली देखा जाए, चाहे वर्क वाइज देखा जाए, सभी तरफ से बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट की है इसने। तो आखिर 2021 क्या इसी प्रकार जाने वाला है या इसमें कुछ अच्छा परिवर्तन होने वाला है? मैं निश्चित रूप से आपको एक खुशखबरी देना चाहूंगा। 2021 आपके लिए बहुत सुंदर जाने वाला है, वर्क वाइज आपको बहुत अच्छी सफलता देने वाला है। मेरे पास एक दो कुंडलियां हैं जिसको मैं आपको दिखाना चाहूंगा। आप इस कुंडली को बड़े ध्यान से देखें, इस कुंडली में क्या परिस्थिति है। जिस जातक के बारे में बात करने जा रहा हूं, जिस कुंडली का उदाहरण मैं आपके लिए देने जा रहा हूं, ताकि आप समझ पाएं कि मेरा 2021 वर्क वाइज किस प्रकार का जाने वाला है। इस जातक का जन्म पंजाब जलंधर के अंतर्गत हुआ था, हुआ है और 5 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में जन्मे इस जातक की जन्म कुंडली है। शाम को पांच बजकर के तीस मिनट पर जन्म हुआ है। नाम मैं नहीं ले सकता, उसका कारण है बहुत फेमस जातक हैं, नाम लेना मेरे लिए बहुत बेहतर नहीं है, क्योंकि किसी भी कुंडली, किसी की कुंडली का को उजागर करना किसी आ, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मैं बेहतर नहीं समझता हूं। तो मैं नाम नहीं बता रहा हूं, लेकिन डेट ऑफ बर्थ आपको बता रहा हूं। जो ज्योतिषी कार्यक्रम को सुन रहे हैं या देख रहे हैं वो लोग इसको नोट कर सकते हैं। 5 नवंबर उन्नीस सौ उनचास शाम को पांच बजकर तीस मिनट जलंधर में जातक का जन्म मेष राशि और मेष लगन के अंतर्गत हुआ है। शनि आज से पहले मकर राशि में कब आए थे? आप जानते हैं 30 वर्ष के बाद शनि का जो वापसी उसी राशि में परिवर्तन हो पाता है वो होता है। 1991 और 92 में शनि मकर राशि में आए थे इससे पहले, और उससे पहले अगर देखा जाए तो 1962 और 63 में शनि मकर राशि के अंतर्गत गोचर कर रहे थे। राहु इस प्रकार का संयोग कब बना करके गए थे? 2002 में फरवरी में राहु वृष राशि में प्रवेश हुए थे, वृष राशि में थे। और उसके पहले 1983 जुलाई से लेकर के 1984 तक राहु वृष राशि में थे। बृहस्पति मकर में 1997 में रहे, उसके बाद 2009 में रहे। अब हम इस व्यक्ति की कुंडली के थ्रू समझने का प्रयास करते हैं कि मेष राशि में उस टाइम पर शनि का जो प्रभाव रहा वो किस प्रकार का रहा। अगर हम देखें तो इस व्यक्ति के जीवन में इससे पहले बहुत अच्छे बदलाव देखने को नहीं मिले थे। जब मैंने मैं इस व्यक्ति को जानता हूं क्योंकि मुझे इनकी कुंडली को देखने का सौभाग्य मिला, तो मैंने समझने का प्रयास किया कि आखिर हम रिसर्च कर रहे हैं, हमने बहुत सारी कुंडलियों पर रिसर्च किया, स्पेशली मैं एक ही कुंडली यहां आपको दिखा पा रहा हूं। तो जब शनि मकर राशि के अंतर्गत आए तो वाक्य में इनके जीवन में नाइनटीन जो 91 और 92 का समय रहा वो इनके लिए बहुत फायदा देने वाला रहा, अर्श से मतलब फर्श से अर्श पर पहुंचाने वाला रहा और इनके जीवन में बहुत अच्छी उपलब्धियां प्राप्त हुई, बहुत अच्छी सफलताएं प्राप्त हुई। बात हुआ तो उन्होंने बताया कि सर जो ये टाइम रहा वो मेरे लिए गोल्डन पीरियड रहा। अचानक शनि के परिवर्तन दशम भाव में आते ही मेरे जीवन में बहुत सुंदर परिवर्तन आया, मैंने नए नए आयाम को छूना प्रारंभ किया और एक बहुत अच्छी सफलता प्राप्त हुई। और अगर मैं कहूं कि अपने प्रोग्रेस की जो नींव है वो शायद मैंने इस ईयर में जाकर के रखा और अच्छी सफलता प्राप्त की, नए बिजनेस की में भी प्रवेश किया। तो हम ये कह सकते हैं कि दशम भाव में जो शनि का परिवर्तन है वो आपके लिए बहुत बेहतर रहने वाला है, आपको बहुत अच्छी सफलता दिलाने वाला है। तो नए उम्मीद के साथ कार्य क्षेत्र में नई उम्मीद के साथ हमें प्रवेश करना चाहिए, हमें एक अच्छी सफलता निश्चित रूप से प्राप्त होगी। अब हम दूसरी चीज को लेकर के अगर बात करते हैं, हम बात करेंगे दूसरी कुंडली अजय देवगन की। अजय देवगन की भी मेष राशि है और उनके भी टेंथ हाउस के अंतर्गत शनि का गोचर 1991 और 92 के अंतर्गत रहा। आप सबको याद दिलाना चाहूंगा कि 1991 में उनकी फिल्म आई थी फूल और कांटे। आप सभी लोग जानते हैं अजय देवगन की फिल्म आई फूल और कांटे, जो जबरदस्त हिट रही और उनको बहुत अच्छी पहचान दिलाने वाली रही। ऐसे मैंने बहुत सारी कुंडलियों पर शनि के दशम भाव के प्रभाव को पहचानने का प्रयास किया कि मेष राशि में, मेष राशि के दशम भाव पर जब शनि पहुंचेंगे तो क्या प्रभाव होगा। तो मैं कह सकता हूं कि शनि का बहुत उत्तम प्रभाव आपका आपको मिलने वाला है। उसके साथ बृहस्पति भी उनके साथ दशम भाव में होंगे तो सोने पर सुहागा जैसा जो प्रभाव है वो कार्य क्षेत्र के लिए आपके लिए होगा। तो मैं कहता हूं कार्य क्षेत्र के लिए कमर कस लीजिए, अपने आप को तैयार कर लीजिए, मेंटली तैयार कर लीजिए अपने आप को कि 2021 में हमें एक नई उड़ान भरनी है और स्पीड के साथ आगे बढ़ना है। सफलता देने के लिए शनि और बृहस्पति दोनों अपना आशीर्वाद दे रहे हैं। अगर देखा जाए शनि को काल कहा जाता है, काल शब्द है समय का, तो समय पर जब गुरु का आशीर्वाद प्राप्त हो जाए तो सफलता पाने से कोई व्यक्ति आपको नहीं रोक सकता है। तो मैं कहूंगा ये अच्छी सफलता के लिए समय आया है। 2021 वर्क वाइज आपका बहुत बेहतरीन तरीके से व्यतीत होने वाला है। अब हम राहु के दूसरे भाव में प्रभाव को प्रभाव को समझने का प्रयास करेंगे। मैं जिस जातक की कुंडली पर आपको अभी तक समझा रहा था, इन जातक की कुंडली में अगर देखा जाए तो 1991 और 92 में राहु की दशा में राहु का अंतर था, फिर भी शनि के गोचर नहीं, यानी दशा, कुंडली की दशा खराब चल रही थी। मेरा रिसर्च सिर्फ गोचर पर डिपेंड नहीं है, मैंने कुंडलियों को भी पूरी तरह से रिसर्च करके इस प्रोग्राम को तैयार किया है। तो 1991-92 में राहु की दशा थी जो कि इनकी कुंडली में अगर उठा करके देखा जाए तो ट्वेल्थ हाउस में बैठा है, जहां से वो बहुत अधिक व्यय कराने के लिए तैयार है। ट्वेल्थ हाउस का राहु बहुत बेहतरीन नहीं माना जाता है, बहुत खर्चा, मानसिक अशांति और बहुत नुकसान दिलाने वाला है। लेकिन फिर भी शनि का टेंथ हाउस पर गोचर उस दशा के प्रभाव को कम करके व्यक्ति को लाइफ में बहुत अच्छी सफलता प्रदान करने वाला रहा। तो मेरी दृष्टि में अगर वर्क वाइज देखा जाए तो एक अच्छी सफलता आपको निश्चित रूप से प्राप्त हो सकती है। अब हम इसी जातक के 1983 में जाना चाहेंगे, जब राहु का गोचर इनके दूसरे भाव पर पड़ा। 1983 में दूसरे भाव में इनके राहु का गोचर था, जो कि इस बार आने वाला है मेष राशि पर, जो कि आपकी राशि में आने वाला है। उस समय पर <clears throat> ये शराब के व्यापार में थे, शराब का इनका बिजनेस था और उस बिजनेस में एक बड़ा बदलाव आया और इन्होंने बहुत अच्छी चीजें हासिल की। मेरी जब इनकी कुंडली पर और रिसर्च किया, इनके लोगों से जानने का प्रयास किया, तो पता चला कि उस टाइम पर बहुत अच्छी सफलता, एक बड़ा बदलाव। पहले कोई और इनका व्यवसाय था, लेकिन उस समय पर इनको राहु शराब के व्यवसाय के अंतर्गत लेकर के आया और एक बहुत बड़ा नाम, एक बहुत बड़ा लाभ इनको राहु ने प्रदान किया। तो हम कह सकते हैं कि सेकंड हाउस के अंतर्गत राहु, यदि आपका बिजनेस लिकर से रिलेटेड है, यदि आपका बिजनेस लेदर से रिलेटेड है, यदि आपका बिजनेस सट्टा इत्यादि से रिलेटेड है, यदि आपका बिजनेस नशे या किसी भी प्रकार के जो सामान है, नशे से रिलेटेड सामान है या लेदर से रिलेटेड सामान है या वस्त्र से रिलेटेड सामान है, शुक्र के घर में होगा, तो इस प्रकार की परिस्थिति में राहु आपको बहुत अच्छे रिजल्ट दे करके एक नए आयाम तक पहुंचाने वाला है। या आपकी मेष राशि है, आप ये सोच रहे हैं कि मुझे अच्छी सफलता प्राप्त हो और मैं किस चीज का व्यवसाय 2021 में करूं, तो मैं आपको राय दूंगा कि राहु आपके लिए 2021 को गोल्डन पीरियड बनाने के लिए आया है। तो शेयर मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल लगाइए, राहु का आपको सपोर्ट प्राप्त होगा। लिकर या लेदर इत्यादि का बिजनेस करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिए, राहु का पूरा सपोर्ट प्राप्त होगा। वस्त्र का व्यवसाय करना चाहते हैं बिल्कुल कीजिए, राहु का सपोर्ट प्राप्त होगा। तो 2021 में बहुत सारे मेष राशि के जातकों की लॉटरी निकलने वाली है, बहुत सारे लोगों का बिजनेस में अच्छा लाभ प्राप्त होने वाला है। तो मैं निवेदन करूंगा, प्रसन्न होइए, 2021 को एंजॉय करने के लिए तैयारी कीजिए और एक अच्छी मेहनत के साथ लगिए, सफलता निश्चित रूप से आपके हाथ लगेगी। 2022 व्यतीत हो रहा है, 21 का आगमन जो है वो हम बड़ी प्रसन्नता के साथ करें और सफलता को प्राप्त करें। मैं आपसे निवेदन करूंगा, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मैंने इस वीडियो को बनाने के लिए बहुत मेहनत किया, बहुत रिसर्च करके फिर आपके सामने आया हूं। आपका काम है लोगों तक पहुंचाइए ताकि लोग भी इसका लाभ ले पाएं। और कोई और जानकारी चाहिए आपको, दूसरी चीज़ बता रहा हूं, संस्थान में सिद्ध रत्न, सिद्ध रुद्राक्ष, हर महा पूजा जो है, महामृत्युंजय यज्ञ है, सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के अंदर होती है और आप उसको ऑनलाइन देख भी सकते हैं। तो अगर आप लोग किसी भी प्रकार का पूजा पाठ कराना चाहते हैं, रत्न रुद्राक्ष इत्यादि प्राप्त कर, प्राप्त करना चाहते हैं या बात करना चाहते हैं तो प्लीज़ आप कॉल करें, बात करें। हमें अच्छा लगेगा कि हम आपके जीवन की समस्याओं को दूर कर पाएं। जय श्री राम। कितनी देर?